हलो दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने सीखा कि कैसे कोण जाचक और डी प्रोट्राक्टर का प्रयोग करके हम कोण माप सकते हैं। इस वीडियो में हम कोण पहचानने और डी की सहायता से कोण को मापने के कुछ दिल्चस्प उधारन देखेंगे। आज गोलू और भोलू एक मसितार खेल खेल रही हैं। वे कुछ चित्रों को देखकर अंदासा लगा रही हैं कि उनमें बन रहा कोण कितने डिगरी का होगा। आज ये देखें कि कौन सही से कोण पहचान पाता है। चलो भोलू इस कोण को देखकर बताओ कि यह लगबा कितने डिगरी का होगा। देखने में तो यह समकौन लग रहा है यानि कि इसका माप 90 डिगरी होगा। चलो डी की मदद से इसका सही माप निकालते हैं। अरे हाँ, यह तो 90 डिगरी का कॉन है अरे वाह, तुम्हारा अंदाजा तो बिल्कुल सही था चलो अब अगले चितर के कॉन का माप मैं बताता हूँ यह कॉन तो 90 डिगरी से बड़ा लग रहा है लेकिन यह कॉन 180 डिगरी से छोटा होगा चलो इस कॉन को माप कर देखते हैं इसका माप 120 डिगरी से थोड़ा ज्यादा आया तुम्हारा अंदाजा एक तम सही निकला गोलू यह कॉन 90 डिगरी से बड़ा और 180 डिगरी से छोटा है अब इस कॉन को देखो गोलू मुझे तो यह कॉन 90 डिगरी से छोटा लग रहा है क्या भोलू का अंदाजा सही है? आप चाहें तु वीडियो को यहां रोग कर सोच सकते हैं हाँ, देखो इसका माप लगबग 60 डिगरी आया यह खेल तो बहुत मज़िदार है अब घड़ी में बन रहे इस कॉन को देखो अरे, यह कॉन 90 डिगरी से तो बहुत छोटा लग रहा है इतना ही नहीं भोलू यह कॉन तो 90 डिगरी के आधे यानि की 45 डिगरी के कॉन से भी छोटा लग रहा है हाँ, भोलू यह देखो इसका माप तो 30 डिगरी से भी कम है तो देखा आप सबने कैसे गोलू और भोलू ने कोण का माप निकालने में भी एक मज़ेदार खेल ढून लिया आप भी अपने दोस्तों के साथ ऐसा खेल खेलिए और देखिए कि क्या आप सबी उत्तर सही दे पाते हैं या नहीं इस वीडियो में हमने कोण पहचानने और डी की सहायता से कोण को मापने के कुछ दिल्चस्प उधारन देखे क्या आप पता सकते हैं कि इन दोनों में से कौन सा कोण बढ़ा है सोचिए सोचिए इसका सही उत्तर हम आपको अगली वीडियो में देंगे अगली वीडियो में हम कोण पहचानने और डी की सहायता से कोण को मापने से जुड़ी कुछ सामान्य गलतियां देखेंगे धन्यवाद